नमस्कार दोस्तों, राइट सपार के एक और वीडियो एपिसोड में आपका हर्दिक स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं अशोग लिलेंड के इको मेट 12-15 टीपर के बारे में इस वीडियो में हम इस टीपर के टेकनिकल इस्विक्षेंड, फीचर्स और प्राइस की बात करेंगे तो अंतक बने रहेगा आप इस वीडियो में अशोग लिलेंड का यह इको मेट 12-15 टीपर, मैनली कंस्ट्रक्शन, सेंड और प्रोजेक्ट वर्क के लिए है इस टीपर में अशोग लिलेंड का S-Series 4-Cylinder CRS with I-Generation 6 टेकनोलोजी का एंजन दिया है जो 150 होर्स पावर का पावर और 450 न्यूट्रमेटर का टॉक प्रियूस करता है यह एंजन मिड्नोक्स टेकनोलोजी से लेस है आपको बता दें मिड्नोक्स टेकनिक के तयत BS6 के मानको को पूरा करने के लिए IEGR प्लस SCR दोनों का यूज़ किया जाता है जिससे आपको AdBlue मतलब यूरिया के खर्चे में दूसरे कंपनी के वहानों की तुलना में कमी आती है 330 mm डाया का यहाँ पर सिंगल प्लेट क्लच विद्ट क्लच वूस्टर यूज़ किया गया है 6-speed synchronous gearbox यूज़ किया गया है इसमें cable shift का उप्योग किया गया है जिससे gear shift हो आसानी से फ्रंट में force eye section reverse ileo type front axle और rear में fully floating axle axle दिये गया है air brake के लिए यहाँ पर dual airline का उप्योग किया गया है 105 liter की capacity का fuel tank और 20 liter की capacity का diesel exhaust fluid tank मिलता है 8,25,20 के 16 ply rating के tire दिये गये है total gvw आपको 12,900 kg इस tipper में मिलता है दो wheelbase option के साथ यह tipper आता है 2850 mm और 3250 mm दोनों option में 6 meter cube की loading capacity आपको मिलती है overall dimension की drawing जो है आपको screen पर show हरी है आप इसके overall dimension यहाँ पर देख सकते है front look की बात करें तो कुछ इस तरह का front fascia आपको दिखता है front में full metal fascia दिया गया है नए powerful round halogen headlamps दिया गया है जो पहले से 2x ज़्यादा रोशनी देते है front fascia metal के होने के कारण higher diver को safety मिलती है वो accident के बाद front fascia की easy repairability अच्छे view के लिए large windshield और बड़े ORVM दिये गये है features की बात करें तो इसमें आपको USB charger मिलता है next generation ILR system दिया गया है जिससे आप अपने गाड़ी में fleet management, fuel monitoring, e-diagnosis वो वहान का remotely access भी कर सकते है new digital display दिया गया instrument cluster दिया गया जिसमें कई सारे features दिया गया कई सारे tail tail indicators आपको दिखते है gate shift advisory system दिया गया है जिससे driver को मिले सई gear में चलाने की जानकारी rear में आपको LED टेलरेम दिये गये है जिससे मिलती है longer life टिपर पर अशोग लेन के ओर से 2 साल 3,000 गंटे की vehicle warranty और 4 साल 4,000 गंटे की drive line warranty मिलती है इस टिपर की जो प्राइस है वो सुरूहते 20,000,000 से और अंतिम प्राइस जो है इसकी 22,000,000,000 रुक है यह इसकी एक स्वरूम प्राइस है इसमें आपको केबिन चेचिस और फुली बिल्ट दोनों ओप्शन आपको इस टिपर में मिलते है तो यहाँ पर इस वीडियो में इस टिपर के बारे में संपून जान करे देने की हमने कोशिस की तो आपको यह वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जुरूर बताएगा तो आज के वीडियो को करते हैं यह एंड मिलते हैं जल्दी नए वीडियो के साथ तिल दे टाइम, इस्टे सेव, इस्टे हेल्दी जैहिन और 77 यूएस के आप से भी को हर्दिक सुपकामना है